Class second subject Hindi. Good morning students. आज हम हिंदी में व्याकरण के बारे में थोड़ा सा जानेंगे। जैसे कि आप लोग जानते हैं, दुनिया में असंख्य जीव हैं, असंख्य प्राणी हैं, जैसे पशु पक्षी हैं, जानवर हैं, इंसान हैं, ऐसे ही असंख्य जीव जंतु हैं जो इस दुनिया में रहते हैं। और जो भी इस दुनिया में जो भी जीव जंतु रहते हैं, भगवान ने उन्हें बोलने की शक्ति दी है, बोलने की शक्ति प्रदान की है। क्यों प्रदान की है? जिससे वो अपने मन के भावों को, अपने विचारों को या उनके जो भी थॉट्स हैं वो आपस में एक दूसरे से शेयर कर सकें, उनको बता सकें कि हम आपके बारे में क्या सोचते हैं, हम आपसे क्या कहना चाहते हैं। तो ये वो बोलने की शक्ति के द्वारा ही कर पाते हैं। अपने जो थॉट्स हैं, अपने जो विचार हैं वो बोलकर एक दूसरे को शेयर करते हैं। जैसे चिड़िया बोलती है, आपने देखा होगा चिड़िया बोलती है, चींची बोलती है चिड़िया, गाय रंभाती है, शेर दहाड़ता है, घोड़ा हिनहिनाता है। हम लोग जो मनुष्य हैं, जो इंसान हैं, वो बात करते हैं एक दूसरे से। तो ऐसे ही दुनिया में जितने भी जीव जंतु हैं, जितने भी प्राणी हैं, उन सभी को भगवान ने एक शक्ति प्रदान की है, बोलने की शक्ति प्रदान की है, जिससे वो अपने भावों को, अपने विचारों को एक दूसरे से शेयर कर सकें, एक दूसरे के सामने व्यक्त कर सकें और एक दूसरे को समझा सकें। जो हम बोलते हैं या जो हम सुनते हैं उनको एक दूसरे को बता सकें। तो ये जो है वो किसके द्वारा संभव है? हम जो बोलते हैं, जो एक दूसरे को समझाते हैं, ये किसके द्वारा संभव हो पाता है? भाषा के द्वारा। तो स्टूडेंट्स, आज हम जो पढ़ेंगे या जो हम सीखेंगे वो भाषा ही है। हम भाषा के बारे में ही पढ़ेंगे, उसके बारे में और जानेंगे कि भाषा क्या है, क्या होती है भाषा, उसके रूप क्या होते हैं, हमारे देश में कौन-कौन सी भाषाएँ बोली जाती हैं, हम कौन-कौन सी लैंग्वेजेस यूज़ करते हैं, कौन-कौन सी भाषा बोलते हैं, ये सारी चीज़ें हम आज अपने व्याकरण में पढ़ेंगे और जानेंगे। तो चलिए स्टूडेंट, शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक, भाषा और उसके रूप, लैंग्वेज एंड इट्स फॉर्म्स। भाषा अपनी बातों को दूसरों तक पहुंचाना और दूसरों की बातों को समझना भाषा के द्वारा ही संभव हो पाता है। जो हमारी बातें होती हैं, हमारे मन में जो भी विचार होते हैं, जो भी भाव होते हैं, वो हम किसके द्वारा संभव कर पाते हैं, किसके द्वारा वो हो पाते हैं? भाषा के द्वारा। कैसे भाषा के द्वारा हो पाते हैं? जब हम, जैसे मैं अभी आपको बोल रही हूँ, आपको कुछ बता रही हूँ, आपको समझा रही हूँ कि ये की भाषा क्या है, तो मेरे अंदर जो ये थॉट्स आए हैं, मैं उनको बोल रही हूँ और आप उनको सुनकर समझ पा रहे हो, ये किसके द्वारा हो रहा है? भाषा के द्वारा। कैसे पॉसिबल हो पा रहा है? भाषा के द्वारा। अतः हम कह सकते हैं कि भाषा मनुष्यों के बीच बातचीत का एक सरल साधन है। तो हम ये भी कह सकते हैं कि जो भाषा है या जिसको इंग्लिश में लैंग्वेज कहते हैं, वो मनुष्यों के बीच में, हम प्राणियों के बीच में आपस में बातचीत करने का, आपस में अपने थॉट्स एक दूसरे के साथ शेयर करने का एक बहुत ही सरल सा, इजी सा माध्यम है कि मुझे जो बोलना है, मुझे जो भी मेरे थॉट्स हैं या मेरे विचार हैं, मैं बोलकर आपको समझा पा रही हूँ और आप उसको सुनकर समझ पा रहे हो। तो आपको समझ में आए कि भाषा हम किसे कहते हैं या भाषा क्या होती है। जो हम बोलते हैं और आप सुनते हो, ये भाषा ही है। चलिए अब देखते हैं कि हमारे देश में कितनी सारी भाषाएँ बोली जाती हैं। आप सभी जानते हो, अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग लैंग्वेजेस बोली जाती है, अलग अलग राज्यों में अलग अलग भाषाएँ बोली जाती हैं। आप में से बहुत सारे students ऐसे भी होंगे जो अलग अलग स्टेट से आए होंगे या अलग अलग स्टेट्स के होंगे, पापा या मम्मा की पोस्टिंग या उनके जॉब के कारण यहाँ रह रहे हो, बट उनके स्टेट्स की लैंग्वेज अलग होगी। तो आज हम देखते हैं कि हमारे देश में कितनी भाषाएँ बोली जाती हैं। जैसे एग्जाम्पल हिंदी है, पंजाबी है, मराठी है, तमिल है, गुजराती है, तेलुगु है। ऐसे ही और भी लैंग्वेजेस हैं हमारे देश में, और भी भाषाएँ हैं जो अलग अलग स्टेट्स में, अलग अलग राज्यों में बोली जाती हैं। तो चलिए थोड़ा सा हम उनके बारे में भी जान लेते हैं। चलिए हम देखते हैं भारत के विभिन्न राज्यों में बोले जाने वाली भाषाओं की सूची। मीन्स जो भी हमारे इंडिया में जो भी लैंग्वेजेस बोली जाती हैं, थोड़ा सा हम एक बार उनके बारे में भी जान लेते हैं। जैसे आपको पता है ना, हमारे कंट्री में, हमारे देश में बहुत सारे स्टेट्स हैं, तो हम देखते हैं कि उनमें कौन कौन सी लैंग्वेजेस बोली जाती हैं। जैसे जम्मू एंड कश्मीर में कौन सी बोली जाती है? कश्मीरी लैंग्वेज बोली जाती है। हिमाचल प्रदेश में हिंदी। हरियाणा में हिंदी बोली जाती है। पंजाब में कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है? पंजाबी। उत्तराखंड में हिंदी। उत्तर प्रदेश में हिंदी। राजस्थान में हिंदी बोली जाती है या राजस्थानी भी बोली जाती है, बट वो हिंदी ही, उसमें भी हिंदी का ही मिश्रण रहता है। मध्य प्रदेश जो हाँ हमारा स्टेट है एमपी मध्य प्रदेश, वहाँ पर भी हिंदी बोली जाती है। पश्चिम बंगाल बंगाली, छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ी या हिंदी, बिहार हिंदी, झारखंड हिंदी, अरुणाचल प्रदेश में भी हिंदी बोली जाती है। नागालैंड में, सॉरी, अरुणाचल प्रदेश में बंगाली बोली जाती है। नागालैंड में भी बंगाली बोली जाती है। मिज़ोरम, वहाँ भी बंगाली बोली जाती है। असम में असमिया लैंग्वेज बोली जाती है। त्रिपुरा में बंगाली बोली जाती है। मेघालय में भी बंगाली बोली जाती है। मणिपुर में मणिपुरी बोली जाती है। ओडिशा में उड़िया बोली जाती है। महाराष्ट्र में मराठी लैंग्वेज बोली जाती है। गुजरात में गुजराती बोली जाती है। कर्नाटक में कन्नड़ बोली जाती है। गोवा में कोंकणी बोली जाती है। आंध्र प्रदेश में तेलुगु बोली जाती है। केरल में मलयालम बोली जाती है। तमिलनाडु में तमिल बोली जाती है। सिक्किम में सिक्किमी या अंग्रेज़ी लैंग्वेज बोली जाती है और तेलंगाना में तेलुगु बोली जाती है। तो ये तो जो हमारे स्टेट्स हैं, यहाँ आपको पता चल गया जो ट्वेंटी नाइन स्टेट्स हैं, वहाँ पता चल गया कि कौन से स्टेट्स में कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है। और हमारे एमपी में कौन सी बोली जाती है? हिंदी बोली जाती है। अब हम देखते हैं भाषा के रूप मीन्स टाइप्स ऑफ़ लैंग्वेज भाषा मुख्यतः दो रूप दो रूप होते हैं या दो प्रकार की होती है। तो वो दो रूप कौन कौन से होते हैं? मौखिक भाषा और लिखित लिखित भाषा। मौखिक भाषा मीन्स ओरल लैंग्वेज लिखित भाषा मीन्स रिटन लैंग्वेज मौखिक भाषा भाषा का वह प्रकार जिसमें हम बोलकर समझाते हैं तथा सुनकर समझते हैं। जैसे एक दूसरे से बात करना, टीवी देखना, रेडियो सुनना, फ़ोन या मोबाइल पर बात करना, ये सभी मौखिक भाषा के ही उदाहरण हैं।
जैसे ये देखिए, ये पिक्चर आपको दिख रही है, इसमें ये दो दोस्त हैं, दो आपको लड़के दिखाई दे रहे हैं जो आपस में बात कर रहे हैं। तो ये क्या हुआ? मौखिक भाषा का रूप, मौखिक भाषा हुई। क्या हुआ? मौखिक भाषा हुई। मौखिक भाषा मीन्स जिसमें हम मुँह से बोलते हैं और सामने वाला सुनता है। जैसे मैं अभी आपको बोलकर चीज़ें एक्सप्लेन कर रही हूँ, आपको ये टॉपिक एक्सप्लेन कर रही हूँ, आपको समझा रही हूँ और आप लोग मेरी बातों को सुनकर समझ रहे हैं। तो ये क्या हुआ? मौखिक भाषा। क्या हुई? मौखिक भाषा। मौखिक मतलब मुँह से बोलना। जैसे हम लोग फ़ोन पर बात करते हैं, वो भी क्या हुआ? या मोबाइल फ़ोन में बात करते हैं, वो भी मौखिक भाषा हुई। समाचार सुनते हैं टीवी पे, या रेडियो में गाने सुनते हैं, मोबाइल्स में गाने सुनते हैं, ये सारे मौखिक भाषा के ही एग्जाम्पल्स हैं, उदाहरण हैं। भाषा का जो दूसरा रूप होता है वह है लिखित भाषा, मीन्स रिटन लैंग्वेज। भाषा का वह रूप जिसमें हम लिखकर समझाते हैं तथा पढ़कर समझते हैं, जैसे समाचार पत्र, किताब पढ़ना, टाइपिंग करना, कहानियाँ पढ़ना, ये सभी लिखित भाषा के रूप हैं या उदाहरण हैं। ये देखिए एग्जाम्पल लिखित भाषा का। दो बच्चे बैठे हैं, दो लड़के बैठे हैं और एक लिख रहा है और एक पढ़ रहा है। तो जब भी हम कोई लिखी हुई चीज़ भी पढ़ते हैं, जैसे समाचार पत्र भी हम पढ़ते हैं या बुक्स पढ़ते हैं, वह भी लिखित भाषा का ही उदाहरण होता है, वह भी लिखित भाषा का रूप होता है और लिखना भी लिखित भाषा का ही रूप है। जैसे लिखकर भाव व्यक्त करना, हम लिखकर अपने जो भी थॉट्स हैं उनको दूसरों को बताते हैं लिखकर, वह भी लिखित भाषा का ही रूप है। जैसे लिखित भाषा के एग्जाम्पल समाचार पत्र पढ़ना है, कहानियाँ पढ़ना है, लिखना है। जैसे आपकी टीचर्स आपको ब्लैक बोर्ड पर लिखती हैं और आप उसको अपनी कॉपी में, अपनी नोटबुक में राइट डाउन करते हैं, वह भी लिखित भाषा का ही एक एग्जाम्पल है। तो हमने देखा भाषा के कितने रूप होते हैं। मेनली जो हम मानते हैं भाषा के दो ही रूप हम मानते हैं, मौखिक भाषा और लिखित भाषा। बट एक और भी भाषा का रूप है, एक और भी हम लैंग्वेज उसको भी कंसीडर करते हैं। कौन सी भाषा है वो? भाषा का कौन सा रूप है? सांकेतिक भाषा मीन साइन लैंग्वेज। जब हम अपने मन की बात या विचार संकेत या इशारों के द्वारा दूसरे तक पहुंचाते हैं तो वह भाषा का सांकेतिक रूप कहलाता है।
जिसे आप लोगों को नाम से ही समझ में आ रहा होगा, सांकेतिक मतलब संकेत के द्वारा। जब हम संकेत इशारे करना, किसी को इशारों में कुछ बात बताना या समझाना, संकेतों में उसको कोई चीज़ अपनी बात करना। सपोज़ कभी कभी होता है ना, हमारे कुछ बहुत सारे हम फ्रेंड्स खड़े हैं, हम सबके सामने हमें किसी को कुछ नहीं बताना है तो हम उसको धीरे से इशारों में, संकेत में उसको हम कुछ इशारा कर देते हैं या संकेत में बोल देते हैं। वह क्या कहलाती है? सांकेतिक लैंग्वेज और सांकेतिक भाषा। और उसका एक सबसे अच्छा आपको एग्जांपल मैं देती हूँ जिससे आपको जल्दी समझ में आ जाएगा, ट्रैफिक पुलिस का। ट्रैफिक सिग्नल्स तो आप सभी ने देखा है, है ना? तो वहाँ पे आपने देखा है ना कि ट्रैफिक पुलिस अंकल खड़े रहते हैं, देखा है ना, जो अपने इशारों से, हाथों के इशारों से हमको गाइड करते हैं कि हमको कब रुकना है, कब वेट करना है या कब हमको चलना है। ये देखिए दिख रहा है ना, ट्रैफिक सिग्नल बना हुआ है। और जो ये ट्रैफिक पुलिस अंकल हैं वो हमको बताते हैं कि कब हमको रुकना है, कब नहीं रुकना है। तो वो हमको इशारों में ही बताते हैं, बोलते तो वो है नहीं, बोलकर ही हमको बताते हैं कि अब आप जाइए या अब आप रुकिए, हमको इशारों में ही बताते हैं। तो वो कौन सी लैंग्वेज कहलाती है, वो कौन सी भाषा कहलाती है? सांकेतिक भाषा या साइन लैंग्वेज। तो स्टूडेंट्स, आपको समझ में आया आज हमने क्या पढ़ा या क्या सीखा? हमने भाषा के बारे में सीखा, भाषा के बारे में जाना कि भाषा हम किसे कहते हैं। जो भी हमारे थॉट्स या हमारे विचार होते हैं उनको जब हम दूसरों को बोलकर समझाते हैं या समझते हैं तो वो क्या कहलाती है? भाषा कहलाती है। और भाषा के कितने रूप होते हैं? मेनली भाषा के हम लोग दो ही रूप मानते हैं, मौखिक भाषा और लिखित भाषा। मौखिक भाषा और लिखित भाषा। बट एक और रूप होता है सांकेतिक भाषा का। और सांकेतिक भाषा में हम संकेतों के द्वारा अपने भावों को व्यक्त करते हैं। मौखिक भाषा में हम बोलकर समझते हैं और समझाते हैं दूसरों को, और लिखित भाषा में हम लिखकर दूसरे को बताते हैं या समझाते हैं। तो आई होप आप लोगों को ये जो न्यू टॉपिक हमारा था ग्रामर का, भाषा और उसके रूप, आप लोगों को ज़रूर समझ में आया होगा। और आप लोग अपने मम्मा पापा की हेल्प से, अपने भैया दीदी की हेल्प से लर्न करिए। एटलीस्ट टेन स्टेट्स की टेन लैंग्वेजेस आप लोग लर्न करके लिख कर देखिए कि हमारे देश में और कौन कौन सी लैंग्वेजेस बोली जाती हैं। Thank you students and have a nice day.